अस्सलाम वालेकुम students, this is Abeera Altaf. Hope you all are doing well. हमेशा की तरह मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ज़बरदस्त टॉपिक लेकर आई हूँ जो कि मैं अपनी लास्ट वीडियो में डिस्कस कर चुकी हूँ, ट्रांजिशन वर्ड्स। ट्रांजिशन वर्ड्स के बारे में मैंने आप लोगों को बहुत सारी बातें बताई थी, उसमें तीन मैंने डिस्कस भी कर लिए थे। मैं एडिशन का जो पार्ट है वो डिस्कस कर रही थी। ट्रांजिशन के बहुत सारे पा-, पार्ट होते हैं, एज I told you कि उसमें एडिशन भी होता है, कंट्रास्ट भी होता है, इस तरह के बहुत सारे पार्ट्स होते हैं जो मैं एक एक करके डिस्कस करूँगी। लास्ट वीडियो में जो कि मैंने एडिशन स्टार्ट करवा दिया था, तो आज मैं उसी को कंटिन्यू करूंगी। होपफुली अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी है तो दोबारा मेरी उस वीडियो को जाकर देखें, उसको अच्छी तरह समझेंगे तो जो, वो अगर समझ में आ गई तो ये आप लोगों को बहुत आसानी से समझ में आ जाएगी। तो ठीक है, इसी तरह एडिशन का एक और वर्ड, ये सब कनेक्टिव होते हैं ट्रांजिशन वर्ड्स, तो उसी का एक वर्ड मैं यहाँ पे ले आई हूँ आज, एज वेल एज। बहुत सिंपल है, बहुत सुना होगा, बहुत यूज़ भी किया होगा, आज थोड़ी अच्छे तरीके से यूज़ करके दिखाते हैं। दो, दो तरीके हैं एज वेल एज यूज़ करने के, एक एज वेल एज और एक एज वेल। दोनों तरीके बताऊंगी मैं आप लोगों को सेंटेंसेस के साथ, ठीक है। अगर मैं एज वेल एज पूरा यूज़ करना चाहूँ, जो कि मैं कहती हूँ कि एज वेल ज़्यादा अच्छा लगता है, यूज़ करना चाहिए, ठीक है। अगर एज वेल एज पूरा सेंटेंस यूज़ करना, करना चाहूँ तो मैं, तो ये है this subject is practical as well as theoretical. ये सब्जेक्ट जो है वो प्रैक्टिकल भी है और थ्योरेटिकल भी है, ठीक है। यहाँ पे मैं एज वेल एज दोनों पूरा यूज कर रही हूँ, ठीक है। अगर हम इसको शॉर्ट करना चाहें तो हम सिर्फ एज वेल भी यूज कर सकते हैं। एज वेल एज हमेशा बीच में यूज होता है कनेक्टिव के तौर पे, जिस तरह कनेक्टिव हमेशा दो सेंटेंस को कनेक्ट करने के लिए होते हैं, ठीक है। बट एज, एज वेल अगर हम यूज करना चाहेंगे तो we have to use it at the end of the sentence, at the end of the sentence, क्योंकि हमने सेंटेंस के एंड में अगर हम एज वेल एज यूज करना चाहते हैं तो हम हमेशा एज वेल लगाएंगे। एज वेल एज अगर हम यूज करें तो सेंटेंस के बीच में लगाएंगे। बट एज वेल एज भी कनेक्टिव है, ऑफकोर्स एज वेल भी कनेक्टिव है, एज वेल लास्ट में आ गया पर वो, वो भी कनेक्ट कर रहा है दो सेंटेंसेस को, यहाँ पे एज वेल एज भी कनेक्ट कर रहा है दो सेंटेंसेस को, ठीक है। इस तरह बहुत सारे ट्रांजिशन वर्ड्स हैं जो स्टार्ट में यूज होते हैं। स्टार्ट में यूज होकर एक सेंटेंस कंप्लीट होता है, फिर कॉमा लगा के एक सेंटेंस और कंप्लीट हो जाता है, या फिर एंड लगा के एक सेंटेंस और कंप्लीट हो जाता है। बट इसका मतलब ये नहीं कि वो कनेक्टिव नहीं है, कनेक्टिव सिर्फ बीच में ही आते हैं, ऐसा नहीं है, स्टार्ट में भी आ सकते हैं, बीच में भी आ सकते हैं, एंड में भी आ सकते हैं। बट एक वे होता है यूज करने का कि कौन सा ज़्यादा अच्छा लग रहा है या किस तरह हम अगर ये यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा इंप्रेशन पड़ेगा, क्या फॉर्मल वे होगा हमारे बात करने का। तो इस तरह ट्रा-, जो ट्रांजिशन वर्ड्स होते हैं, कनेक्टिव होते हैं, वो इस तरह यूज़ हो सकते हैं। एज वेल एज मैं बात कर रही थी, मैंने यूज़ कर लिया बीच में कनेक्टिव के तौर पे, ठीक है। This subject is practical as well as theoretical. दूसरी बात करती हूँ मैं, I will study today, I will study today and tomorrow as well. मैं आज भी पढ़ूंगा, कल भी पढ़ूंगा, या मैं आज भी पढ़ूंगी, कल भी पढ़ूंगी, ठीक है। I will study today and tomorrow as well, and tomorrow as well. यहाँ पर भी मैं ये कह रही हूँ मैं आज पढ़ूंगी और कल भी पढ़ूंगी, तो यहाँ पे मैं एज वेल लगा रही हूँ, ऑल्सो एज वेल, मोर ओवर, ये सब भी भी के सेंटेंसेस आते हैं, इसके साथ ये भी, इसके साथ ये भी। एडिशन की बात कर रही हूँ तो वो सारे एक दूसरे से ये अलोंग विथ, इसके साथ, इस तरह, मतलब अलोंग विथ एडिशन, ये सब कुछ साथ साथ वाले सेंटेंसेस हैं, इसके साथ ये भी, इसके साथ ये भी, ठीक है। तो यहाँ पे I will study today and tomorrow as well, मैं आज पढ़ूंगी, मैं कल भी पढ़ूंगी। I will study today and tomorrow as well.
Last sentence इसका एज वेल इसका he is cute and talented as well. अगर मैं इसको इस तरह भी बोलना चाहूँ he is cute as well as talented, मैंने यहाँ पे यूज कर लिया he is cute and talented as well. जैसे कि मैंने पहले वाली वीडियो में, वीडियो में बताया था कि हम एंड जो है यूज़ कर सकते हैं, ये बेसिकली एंड भी कनेक्टिव है बट हम दूसरे कनेक्टिव्स के साथ भी एंड को यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। जैसे मोर ओवर हो गया, एज वेल हो गया, इस तरह के सेंटेंस में हम एंड भी साथ यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने लिखा है he is cute and talented as well, वो क्यूट और टैलेंटेड दोनों है, या वो क्यूट है और टैलेंटेड भी है, और टैलेंटेड भी है, यहाँ पे और भी आ गया एंड और भी आ गया एज वेल, ठीक है। इसी तरह मैं बात करती हूँ बिसाइड की, बिसाइड्स की, नॉट बिसाइड। आप लोग ये चीज़ अपनी जहन में क्लियर कर लें जो मैं बताने वाली हूँ कि बिसाइड का मतलब होता है बराबर, ठीक है, बट यहाँ पे मैं बिसाइड्स बोल रही हूँ, बिसाइड्स एज लग गया तो वो कनेक्टिव बन जाता है, बिसाइड कनेक्ट नहीं, कनेक्टिव नहीं होता, बिसाइड्स कनेक्टिव होता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं बात कर रही हूँ बिसाइड, इसका मतलब होता है कि इसके साथ साथ, जैसे कि मैंने बताया इसके साथ ये भी, इसके साथ ये भी, इस तरह के हम वर्ड होते हैं। बिसाइड भी वही होता है, मोर ओवर भी वही होता है, एज वेल भी वही होता है, अलोंग विद भी इसके साथ होता है। इसी तरह बिसाइड की मैं बात करूँ, besides milk and butter I need bread, milk और बटर के साथ मुझे ब्रेड भी चाहिए। I need bread besides milk and butter, मतलब इसके साथ साथ मुझे ये भी चाहिए, ठीक है। अब नेक्स्ट सेंटेंस में अगर मैं बात करती हूँ I want job for other reasons besides money, मतलब मुझे जॉब किसी और वजह से भी चाहिए, सिर्फ पैसे नहीं चाहिए, मतलब मुझे प-, चलो सिर्फ पैसे नहीं चाहिए या पैसों के साथ साथ मुझे, अ, और रीजंस की वजह से भी जॉब चाहिए, ठीक है। I want job for other reasons beside, besides money, मतलब पैसों के साथ साथ या पैसों के अलावा भी मुझे और रीजंस की वजह से जॉब करना चाहती हूँ मैं, या जॉब करनी चाहिए मुझे। तो यहाँ पे लिखा हुआ है I want job for other reasons besides money, money के साथ साथ पैसों के साथ साथ मुझे और भी बहुत से रीजंस की वजह से जॉब चाहिए, ठीक है। यहाँ बिसाइड हमारा कंप्लीट होता है। इसके बाद हम बात करते हैं apart from. Beside, apart from, ये दोनों काफी हद तक मैच ही करते हैं, यूज, अ, मतलब एक इनका यूजेज जो है वो भी सिमिलर हो जाता है। मतलब एक हम ट्रांजिशन वर्ड्स की बात करें ना, उसमें एक पोर्शन है एडिशन का, एडिशन का एक पोर्शन है जिसमें हम हर जगह पे ये डिस्कस करेंगे, इसके साथ साथ ये भी, इसके साथ साथ ये भी, ये भी और इसके साथ, इस तरह के सेंटेंस हम एडिशन में यूज करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अपार्ट फ्रॉम है, apart from beauty I need good personality, मुझे ब्यूटी के साथ साथ एक अच्छी पर्सनालिटी भी चाहिए, मुझे ब्यूटी के साथ साथ एक अच्छी पर्सनालिटी भी चाहिए, या ब्यूटी के अलावा ये भी चाहिए, ठीक है। यहाँ पर एक्यूरेट मीनिंग ये आती है कि अपार्ट फ्रॉम ब्यूटी के साथ साथ, इसके साथ साथ ये भी चाहिए, ठीक है। Apart from my personal issue something else is disturbing me, मतलब पर्सनल इश्यूज के साथ साथ कुछ और भी मुझे डिस्टर्ब कर रहा है। Apart from my personal issue something is, something else is disturbing me, मतलब मेरे पर्सनल इश्यूज के साथ साथ मुझे कुछ और चीज़ें भी डिस्टर्ब कर रही हैं या कुछ और भी डिस्टर्ब, डिस्टर्ब कर रहा है, ठीक है। इस तरह अगर मैं बात करती हूँ लास्ट सेंटेंस की, apart from job I want to start a business, मतलब जॉब के साथ साथ मैं बिजनेस करना चाहता हूँ, एक बिजनेस स्टार्ट करना चाहता हूँ, मैं जॉब के साथ साथ एक बिजनेस स्टार्ट करना चाहता हूँ।
ठीक है, ये तो ये सारे सेंटेंस वो आ रहे हैं जो कि मैं बोलूँ इसके साथ साथ ये भी, इसके साथ साथ ये भी। होपफुली आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। इसी के साथ में और भी एडिशन की कुछ और बाकी हैं जो मैं डिस्कस करूंगी इंशाल्लाह। फिर उसके फिर मैं फॉरन प्लंग करूंगी किस पर, कंट्रास्ट पर। तो अभी मैं एडिशन पार्ट कंप्लीट करती हूँ। अब आगे मैं इसी टॉपिक पर बात कर रही हूँ, जिस तरह के मैंने एज वेल एज डिस्कस किया, बिसाइड, अपार्ट फ्रॉम, इसी तरह मैं एक और बहुत सारे हैं ट्रांजिशन वगैरह मैं एडिशन की बात करूँ तो उसमें बहुत सारे हैं, जैसे फर्स्टली, सेकेंडली, थर्डली। इसको मैं डिस्कस कर देती हूँ। जैसे कि हम कोई पैराग्राफ लिख रहे हैं तो हम पहले लिखेंगे फर्स्टली इसको डिस्कस किया, फिर सेकेंडली इसको डिस्कस किया, थर्डली इसको डिस्कस किया। तो मतलब हम इन तीनों पैराग्राफ को आपस में कनेक्ट कर रहे हैं। यहाँ पे मैंने उसकी एग्जाम्पल्स तो नहीं लिखी, बट अगर आप इसकी एग्जाम्पल जो है एक पैराग्राफ की सूरत में अगर हम लेना चाहें तो फर्स्टली एक इंसिडेंट डिस्कस किया, सेकेंडली ये भी, थर्डली ये भी, तो हम तीनों को एक ही ऐसे में अगर हम लिख रहे हैं तो तीनों को आपस में कनेक्ट कर देंगे, कनेक्ट कर देंगे। ये सब इसी, इसी, इसी प्रेसी या फिर इसी पूरे चैप्टर का पार्ट है, इसी पूरे चैप्टर या इसी एसे का पार्ट है। इस तरह हम फर्स्टली, सेकेंडली, थर्डली, पहले ये, दूसरा ये, तीसरा ये। इस तरह अगर मैं बात करूं in addition to this, in addition to this का मतलब इसके साथ साथ ये भी सिंपल, जैसे बिसाइड में मैंने लिखा इस तरह, अपार्ट फ्रॉम मैंने लिखा, मैंने ये भी लिख दिया कि in addition to this the bad attitude of a person irritates me. इसके साथ साथ कोई सिचुएशन होगी जिसको मैंने यहाँ कनेक्ट किया है कि इसके साथ साथ मुझे, मतलब मैं I am telling this to someone कि मुझे कुछ चीज़ें इरिटेट करती हैं और इसके साथ साथ एक, एक बंदे का एटीट्यूड मेरे साथ बुरा हो तो वो मुझे और ज़्यादा इरिटेट करता है या वो भी मुझे इरिटेट करता है। In addition to this the bad attitude of a person irritates me, मतलब कि इसके साथ साथ बहुत सारी चीज़ें मैं आई हैव टोल्ड हिम कि मैं इन चीज़ों से इरिटेट होती हूँ, उसके साथ मैं बोला इन एडिशन टू दिस, इसके साथ साथ मैं किसी के बुरे एटीट्यूड से भी इरिटेट करती हूँ, मैं उसको इग्नोर नहीं कर पाती, मैं उससे इरिटेट हो जाती हूँ। ठीक है, इस तरह था आज का मेरा टॉपिक जो मैंने आधा डिस्कस किया था अपनी लास्ट वीडियो में, आधा इस वीडियो में। ठीक है, तो एडिशन का इसके अलावा बहुत सारे हैं, फर्दर मोर, फर्दर जो हम फर्दर मजीद या फिर इस तरह के हम फर्दर मोर, इसके साथ साथ ये भी सारे उसी में ही आते हैं, सारे यूज इसी तरह ही होते हैं। तो आज यहाँ पर होता है मेरा एडिशन पार्ट कंप्लीट, पर मेरा कनेक्टिव का टॉपिक कंप्लीट अभी तक नहीं हुआ है, ट्रांजिशन वर्ड्स अभी चल रहे हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के लिए एक नया कंट्रास्ट वाला पार्ट लेकर आऊंगी जिसमें मैं बहुत सारे इसी तरह बहुत सारे वर्ड्स डिस्कस करूंगी, उनके सेंटेंसेस बताऊंगी, उन्हें यूज करना सिखाऊंगी। तो आज तक का मेरा, मेरी वीडियो यहाँ पर एडिशन पार्ट वाली कंप्लीट होती है। Thank you so much. Hopefully आप लोगों को बहुत अच्छी तरह समझ में आया होगा, आप लोगों ने समझा होगा, आप नोट भी किया होगा और उसको मेमोराइज भी किया होगा, फिर इंशाल्लाह आप लोग आगे यूज़ भी करेंगे। तब तक के लिए इजाज़त चाहती हूँ। मेरी वीडियो, अ, देखना नहीं भूलिएगा, लाइक करना नहीं भूलिएगा, फॉलो और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, और मेरी इसी तरह मेरी वीडियो से आप लोग आप बेनिफिट्स लेते रहिए। Thank you so much.